नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आंखों से भी हो सकता है संक्रमण। ज़्यादातर लोग जानते हैं कि संक्रमण को कम करने में फेस मास्क ही प्रभावी तरीका है, जबकि हाल ही में हुए अध्ययन से पता चला है कि चश्मा भी संक्रमण से बचा सकता है। बता दें कि नए शोध के मुताबिक National Institute of Allergy and Infection Described Source के निदेशक डॉक्टर एंथोनी ने बताया कि अमेरिका में संक्रमण के प्रसार को कम करने के लिए मास्क के साथ फेस शील्ड पहनना जरूरी है। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में अगले चार दिनों तक मौसम में उतार चढ़ाव जारी रहेगा। इस दौरान दो दिनों तक बारिश की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार रांची, रामगढ़, हजारीबाग, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, सिमडेगा जिलों में बारिश के साथ वज्रपात होने की संभावना है। मौसम पूर्वानुमान में बताया गया है कि रविवार से राज्य में तेज बारिश होगी, जबकि मंगलवार को मौसम सामान्य रहने की उम्मीद है। केंद्रीय विद्यालय में विद्यार्थियों की ऑनलाइन क्लास लेंगे खूंटी उपायुक्त। छात्र छात्राओं की पठन पाठन को लेकर खूंटी उपायुक्त शशि रंजन ने मंगलवार को केंद्रीय विद्यालय खूंटी में छात्र छात्राओं की ऑनलाइन क्लास लेंगे। उपायुक्त ने बताया कि संक्रमण महामारी के दौरान छात्रों का पठन पाठन बाधित न हो तथा उन्हें घर में ही बेहतर शिक्षा मिले, इसे मद्देनजर सारी सुविधाएं सुनिश्चित की जा रही है। उन्होंने कहा कि हमारी प्राथमिकता है कि जिले के सभी छात्रों को उनके घरों में ही उचित शिक्षा देने की पहल की जा सके। झारखंड में आज 618 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से 160, गिरिडीह 109, धनबाद उनसठ, पूर्वी सिंहभूम छप्पन, हजारीबाग तिरपन, बोकारो छब्बीस, रामगढ़ चौबीस, चतरा तेईस, साहिबगंज उन्नीस, सरायकेला सोलह, देवघर पंद्रह, लोहरदगा बारह, खूंटी दस, सिमडेगा आठ, गढ़वा पाँच, पश्चिमी सिंहभूम पाँच, कोडरमा पाँच, गुमला चार, पलामू चार, गोड्डा तीन और लातेहार से दो मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या सोलह हजार चार सौ बयासी है, जबकि चौहत्तर सौ इक्यानवे लोग स्वस्थ हुए और एक सौ इक्यावन की मृत्यु।
भारत में कुल संक्रमितों की संख्या बीस लाख छियासी हज़ार आठ सौ चौंसठ है, जबकि चौदह लाख सत्ताईस हज़ार छः सौ उनहत्तर लोग स्वस्थ हुए और बयालीस हज़ार पाँच सौ अठहत्तर की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस इकसठ हज़ार चार सौ पचपन मिले हैं, जबकि पचास हज़ार तीन सौ सतासी लोग स्वस्थ हुए हैं।
शुक्रवार को छह की मृत्यु हुई है, जो धनबाद, पूर्वी सिंहभूम, पलामू और रामगढ़ से एक एक हैं, जबकि हजारीबाग से दो की मृत्यु हुई है। बता दें कि राज्य में शुक्रवार को 809 संक्रमित स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस पूर्वी सिंहभूम अठारह सौ छह, रांची सत्रह सौ सड़सठ, हजारीबाग चार सौ इकतीस, गोड्डा चार सौ छह, धनबाद तीन सौ अंठानवे, देवघर तीन सौ छप्पन, पलामू तीन सौ तीस, गढ़वा तीन सौ आठ, कोडरमा दो सौ अंठानवे, गुमला दो सौ तिरसठ, बोकारो दो सौ उनचालीस, पश्चिमी सिंहभूम दो सौ अड़तीस, जामताड़ा उनहत्तर, लोहरदगा अठासी, दुमका एक सौ बाईस, सिमडेगा एक सौ इकतालीस, लातेहार एक सौ छप्पन, गिरिडीह एक सौ सतहत्तर, साहिबगंज एक सौ छियासी, पाकुड़ एक सौ सतासी, रामगढ़ दो सौ नौ, चतरा दो सौ ग्यारह, सरायकेला।
झारखंड में शिक्षक पात्रता परीक्षा साल में दो बार होगी। झारखंड में शिक्षक पात्रता परीक्षा का स्वरूप बदलेगा। अब साल में दो बार शिक्षक पात्रता परीक्षा होगी। इसका आयोजन राज्य सरकार की जगह अब केंद्र सरकार राष्ट्रीय स्तर पर करेगी। इसका प्रावधान नई शिक्षा नीति में किया गया है। आपको बता दें कि केंद्र की सेंट्रल टेट लागू होने पर राज्य में नियमित रूप से शिक्षक पात्रता परीक्षा हो सकेगी। वर्तमान में 2012 और 16 के बाद झारखंड में शिक्षक पात्रता नहीं हुई है। झारखंड में 20 दिनों का पूर्ण लॉकडाउन हो, मेयर। मेयर आशा लकड़ा ने मुख्यमंत्री hemant Soren से राज्य में 20 दिनों का संपूर्ण लॉकडाउन करने की मांग की है। मेयर ने कहा है कि जिस तरह से राज्य में संक्रमित मरीजों की संख्या सामने आ रही है, इससे एक बात स्पष्ट है कि अब राज्य में कोरोना का कम्युनिटी ट्रांसमिशन शुरू हो चुका है। ऐसे में अगर अब सरकार गंभीरता से कुछ कदम नहीं उठाती है तो इसका खामियाजा पूरे देश के लोगों को उठाना पड़ेगा। देश के पहले आदिवासी नायक लूथर तिग्गा का निधन। भारतीय सिनेमा के इतिहास में देश के पहले आदिवासी अभिनेता बनने का गौरव प्राप्त करने वाले लूथर तिग्गा नहीं रहे। गुरुवार को उन्होंने अंतिम सांस ली है। बता दें कि लूथर ने बासठ साल पहले जब त्रिविक घटक की बंगला फिल्म अजंत्रिक में अभिनय किया था। बाबूलाल मरांडी नेता प्रतिपक्ष घोषित हो, दीपक प्रकाश। भारतीय जनता पार्टी के प्रतिनिधिमंडल ने शुक्रवार को राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात कर बाबूलाल मरांडी को झारखंड विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष बनाने के लिए पहल करने का आग्रह किया। राजभवन से जारी बयान में बताया गया है कि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश के नेतृत्व में पार्टी के एक प्रतिनिधिमंडल ने राजभवन आकर राज्यपाल से मुलाकात की तथा मरांडी को विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष बनाने के लिए पहल करने संबंधी ज्ञापन सौंपा। मुख्यमंत्री हेमंत ने निशिकांत दुबे के खिलाफ दर्ज कराई मुकदमा। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren और गोड्डा लोकसभा क्षेत्र के सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे के बीच ट्विटर पर छिड़ी जंग अब कोर्ट पहुँच गई है। मुख्यमंत्री hemant Soren ने भारतीय जनता पार्टी के लोकसभा सदस्य निशिकांत दुबे के खिलाफ कोर्ट में मुकदमा दर्ज करा दिया है। मुख्यमंत्री की ओर से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर और फेसबुक को भी प्रतिवादी बनाया गया है। झारखंड के पुलिस कर्मियों के वेतन से 20 फीसदी अधिक कटौती। झारखंड पुलिस में सिपाही से लेकर एसएसपी स्तर के अधिकारियों के वेतन से कटने वाले विभिन्न मदों में 20 फीसदी का इजाफा किया गया है। राज्य पुलिस की डीआईजी बजट ने इस संबंध में आदेश जारी किया है। बता दें कि डीआईजी के आदेश के मुताबिक राज्य पुलिस मुख्यालय में मई महीने में डीजीपी एमवी राव की अध्यक्षता में बैठक हुई थी। केंद्रीय प्रबंधन समिति ने इस दौरान यह फैसला लिया था कि पुलिस सहायक एवं कल्याण कोष, शिक्षा व परोपकारी कोष में पुलिसकर्मियों के वेतन से होने वाली मासिक कटौती में 20 प्रतिशत का इजाफा किया जाएगा।
जांच में तेजी लाए झारखंड सरकार, हाईकोर्ट। झारखंड में कोरोना से निपटने के लिए दायर जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए हाईकोर्ट ने सरकार को जांच में तेजी लाने और जांच रिपोर्ट जल्द देने को कहा है। अदालत ने सरकार को इसके लिए जरूरी कदम उठाने को कहा है। बता दें कि शुक्रवार को चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने सरकार को 4 सितंबर तक प्रगति रिपोर्ट पेश करने का भी निर्देश दिया है। झारखंड डीजीपी 14 दिन के होम क्वारंटीन में। झारखंड के DGP MV Rao home quarantine में हैं। जानकारी के मुताबिक डीजीपी दिल्ली गए थे। दिल्ली से लौटने के बाद सरकार के नए नियम के मुताबिक 14 दिनों के क्वारंटीन में हैं। क्वारंटीन अवधि पूरा होने तक डीजीपी घर से ही सारे कामकाज निपटाएंगे। जमशेदपुर में नेशनल बम्बू मिशन के तहत कार्य शुरू। नेशनल बम्बू मिशन के तहत बहरागोड़ा फॉरेस्ट गेस्ट हाउस के पास करीब 30 लाख रुपए की लागत से बांस की कलाकृति बनाने का काम शुरू हो गया है। इसके लिए विभिन्न प्रकार की 21 मशीनें लगाई गई है। बता दें कि इससे करीब 100 कारीगरों को सीधे तौर पर रोजगार मिलेगा। हड़ताली स्वास्थ्य कर्मियों पर प्राथमिकी का आदेश, सेवा भी होगी समाप्त। झारखंड में पैरामेडिकल कर्मियों की हड़ताल से जहां पूरे राज्य में संक्रमण की जांच प्रभावित हो गई है, वहीं राज्य सरकार ने भी चेतावनी के बाद काम पर नहीं लौटे स्वास्थ्य कर्मियों के प्रति सख्त रवैया अख्तियार कर दिया है। बता दें कि स्वास्थ्य सचिव डॉक्टर नितिन मदन कुलकर्णी ने सभी जिला के उपायुक्त को हड़ताली कर्मचारियों के विरुद्ध एफआईआर दर्ज करते हुए सेवा मुक्त करने तथा उनकी जगह पर नई नियुक्ति करने का निर्देश दिया है। बीडी राम बने पीएमएजीवाई के केंद्रीय सलाहकार समिति सदस्य। पलामू सांसद विष्णु दयाल राम को प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना के अंतर्गत केंद्रीय सलाहकार समिति का सदस्य मनोनीत किया गया है। उक्त आशय की जानकारी भारत सरकार के संयुक्त सचिव डॉक्टर सत्य प्रकाश खटाना ने पत्र के माध्यम से सांसद को दी है। सफाई कर्मी 23 से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाएंगे। धनबाद नगर निगम के सफाई कर्मी अपनी मांगों को लेकर शुक्रवार को सुबह निगम परिषद में धरना पर बैठ गए हैं। भारतीय कर्मचारी मजदूर यूनियन के कार्यकारी अध्यक्ष वैभव सिन्हा और महासचिव अंजनी कुमार की उपस्थिति में कर्मचारी ने जून जुलाई का वेतन भुगतान और डीए का एरियर भुगतान करने को लेकर नारेबाजी की। सभी कर्मियों ने एक दिवसीय कार्य बहिष्कार करते हुए यह प्रदर्शन जारी रखा। यूरिया के कालाबाजारी पर रोक लगाए सरकार। झारखंड के 80 प्रतिशत किसानों को खरीफ में बीज नहीं उपलब्ध हो पाया है। बता दें कि किसानों ने किसी तरह से अपने खेत में फसल लगाया, वहीं राज्य सरकार यूरिया उपलब्ध नहीं करा पा रही है। किसानों को ज़्यादा दामों में यूरिया खरीदने को बाध्य होना पड़ा है। यह आरोप भाजपा किसान मोर्चा प्रदेश अध्यक्ष पवन साहू ने शुक्रवार को राज्य सरकार पर लगाया है। साहू ने कहा कि आज राज्य में दो सौ छियासठ के जगह पर 360 से 500 रुपये तक यूरिया का दाम वसूला जा रहा है।
रामगढ़ में आज 8 अगस्त से शुरू होगा गंदगी मुक्त भारत अभियान। स्वच्छ भारत मिशन के तहत 8 अगस्त से 15 अगस्त तक रामगढ़ में गंदगी मुक्त भारत अभियान चलाया जाएगा। इस अभियान के अंतर्गत जिला के सभी प्रखंडों के समस्त ग्राम पंचायतों में सफाई कार्यक्रम चलाया जाएगा। इस अभियान के तहत पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के कर्मियों द्वारा ग्राम स्तर, ब्लॉक स्तर एवं जिला स्तर के समस्त समुदायों को स्वच्छता एवं स्वास्थ्य के सकारात्मक पहलुओं के प्रति जागरूक किया जाएगा। अनुबंध पाराकर्मी 12 घंटे के अंदर हड़ताल समाप्त करे धनबाद उपायुक्त। धनबाद डीसी सह अध्यक्ष जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकार धनबाद उमा शंकर सिंह ने अनुबंध पारा चिकित्सक कर्मी संघ धनबाद इकाई के अध्यक्ष को हड़ताल पर गए अनुबंधित पाराकर्मियों से संविदा स्थापित कर अपने कार्य पर 12 घंटा के अंदर उपस्थित होने का आदेश दिया है। खेल और खिलाड़ियों को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार कृत संकल्पित। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री hemant Soren ने उपायुक्त धनबाद को बागमारा निवासी अंतर्राष्ट्रीय महिला फुटबॉल खिलाड़ी संगीता सोरेन और उनके परिवार को जरूरी सरकारी मदद से लाभान्वित कराने का निर्देश दिया है। मुख्यमंत्री ने शुक्रवार को कहा कि खेल और खिलाड़ियों को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार कृत संकल्पित है। जल्द ही खिलाड़ियों को बढ़ावा देने हेतु सरकार नीति और कार्यप्रणाली के साथ जनता के समक्ष आने वाली है। स्वास्थ्य मंत्री की पहल पर अनुबंध कर्मचारियों ने हड़ताल वापस ली। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता की पहल पर स्वास्थ्य विभाग के अनुबंधित कर्मचारियों ने तीन दिनों से चली आ रही अपनी अनिश्चितकालीन हड़ताल को शुक्रवार को वापस ले लिया है। स्वास्थ्य मंत्री ने कर्मचारियों से अपील की थी कि उनकी मांगों पर सकारात्मक विचार किया जाएगा और बहुत जल्द एक कमेटी बैठाकर रिपोर्ट मांगी जाएगी। धनबाद में प्लाज्मा थेरेपी के लिए उपायुक्त ने की बैठक। धनबाद जिला में कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों का प्लाज्मा थेरेपी से उपचार कराने के लिए उपायुक्त उमाशंकर सिंह ने शुक्रवार को समाहरणालय के सभागार में civil surgeon doctor Gopal Das एवं अन्य चिकित्सकों के साथ बैठक की। उपायुक्त ने इसका उपचार शुरू करने के लिए आवश्यक उपकरण, लागत, मैन पावर इत्यादि रांची से उपचार प्रारंभ करने की प्रक्रिया को जानकारी शीघ्र उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। साढ़े आठ लाख प्रवासी मजदूरों को मिलेगा काम। संक्रमण काल के दौरान राज्य में वापस लौटे करीब साढ़े आठ लाख प्रवासी को रोजगार देने की तैयारी शुरू हो गई है। इसको लेकर श्रम विभाग व फिया फाउंडेशन मजदूरों की स्क्रीनिंग कर रोजगार देने की तैयारी में जुटा है। अजीम प्रेमजी फाउंडेशन की सहयोगी संस्था फिया ने नेपाल हाउस के श्रम विभाग में कंट्रोल रूम बनाया है। आपको बता दें कि अभी तक वापस आए प्रवासी मजदूरों में साढ़े तीन लाख कुशल श्रमिक की पहचान की गई है, जिसके लिए मुख्यमंत्री श्रमिक योजना के तहत रोजगार देने का प्रस्ताव तैयार किया जा रहा है।
काम में लापरवाही बरतने वाले कर्मचारी का होगा तबादला, बिजली विभाग। बारिश के दौरान होने वाली पावर कट को लेकर बिजली विभाग ने कर्मचारियों को चेतावनी देते हुए कहा है कि काम में लापरवाही बरतने वाले कर्मचारियों का तबादला कर दिया जाएगा। अधीक्षण अभियंता ने इसको लेकर सभी डिवीजन के कार्यपालक अभियंता को एक पत्र जारी किया है, जिसमें निर्देश का पालन कड़ाई से करने को कहा गया है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank you.